नमस्कार, मैं हूं वंदना। मेरे साथ हैं shivsena बाल ठाकरे से पंजाब के लोक प्रतिनिधि Shri harish singla जी। हरीश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जय Shri Ram.
हरीश जी, आजकल हिंदू मंदिर एक्ट बहुत जोर शोरों से चल रहा है। क्या इस हिंदू मंदिर एक्ट के पास हो जाने के बाद में जो मंदिर जीर्ण शीर्ण अवस्था में है उनको कोई फायदा होगा?
जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है, हिंदू मंदिर एक्ट बनाने के लिए किसी भी सरकार ने, चाहे कांग्रेस रही हो, चाहे जनता पार्टी ही राज नाइनटीन सेवेंटी सेवन में आया, उसके बाद भाजपा भी आई, भाजपा की सरकार आई, फिर मनमोहन सिंह सरकार आई, अब मोदी साहब की सरकार आई, किसी ने कभी मंदिर एक्ट बनाने का प्रयास ही नहीं किया। तो ये तो वोटों की राजनीति है। जो ram मंदिर का मुद्दा चल रहा है, मंदिर एक्ट बनाने का मुद्दा नहीं चल रहा, ram मंदिर बनाने का मुद्दा चल रहा है।
जी।
अगर आज मंदिर बन जाएगा तो लोगों की राजनीति खत्म हो जाएगी।
ये सरकार बात क्यों नहीं कर रही है?
इसके लिए मैं स्पष्ट कहूँगा कि हमारे सनातन धर्म में चार शंकराचार्य हैं, चार पीठ हैं। सबसे पहले उनकी जिम्मेवारी बनती है कि वो लोग सारे समाज को साथ लेकर सरकार पर दबाव बनाएं, तभी मंदिर एक्ट की स्थापना हो सकती है। दूसरी बात, हमारे सनातन धर्म में एक सनातन धर्म सभा है जिसका कंट्रोल BJP के पास है, एक आर्य समाज है, कुछ कंट्रोल उनके पास है। ये लोग नहीं चाहते कि मंदिर एक्ट बने। सरकार कम, हमारे लोग ज़्यादा जिम्मेवार हैं। क्योंकि एक बार मेरी डिस्कशन हुई कि पंजाब में कितने मंदिर हैं, तो हमने बोला कि दस हज़ार होंगे। तो बोलते हैं सरकार के पास कितने हैं, मैंने बोला ये पचास होंगे। तो बोलते हैं निन्यानवे सौ पचास मंदिर किसके पास हैं? हमारे लोगों के पास। कि हमारे लोगों ने ही जो उनके पूर्वजों द्वारा बनाए गए मंदिर हैं या समाज द्वारा दान किए गए मंदिर हैं, उनको अपनी मलकियत, अपनी प्रॉपर्टी बना के रख लिया है, जबकि ये सार्वजनिक धार्मिक स्थान है, इसमें किसी की पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए। मंदिर एक्ट बनने से पहले मैं ये मांग करूंगा कि सरकार ये कानून पास कर दे कि जो धार्मिक प्रॉपर्टी है वो किसी की पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं हो सकती, चाहे उसकी खुद की उनके पूर्वजों की रजिस्ट्री ही क्यों ना हो, उसका कमर्शियल यूज़ नहीं हो सकता।
हज जाने पर हिंदुओं का जाना मना है, क्या ये उचित है?
बिल्कुल उचित नहीं है। ये देखिए, पाकिस्तान ने अभी भी क्या किया, जो करतारपुर कॉरिडोर का रास्ता खोल रहे हैं, उसमें उन्होंने कहा कि सिर्फ पंजाब के सिख ही गुरु नानक द्वार पर आकर माथा टेक सकते हैं।
तो इस
इससे शर्म की बात और क्या हो सकती है कि दसों गुरु ग्रंथ साहब हिंदू समाज के लिए जितनी रामायण पूजनीय है उससे ज़्यादा गुरु ग्रंथ साहब पूजनीय है। कि पाकिस्तान तो हमेशा ही हिंदू मुसलमान में फ्रिक्शन डाल के रखना चाहता है और हमारी लड़ाई हमेशा ही, आप इतिहास देख लीजिए हिंदुस्तान का, मुग़लों के साथ ही रही। मुग़लों ने ही हमारे पर तशद्दुद किए, हमारे देश में ज़्यादा टाइम उन्होंने राज किया, इसलिए वो लोग तो ऐसी बातें करते ही रहेंगे।
क्या हिंदू मंदिर एक्ट में इस मुद्दे को शामिल किया जाना जरूरी है?
नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है। हिंदू मंदिर एक्ट बनेगा तो प्योर तरीके से ही बनेगा।
हिंदू मंदिर एक्ट में क्या-क्या होना चाहिए, आप क्या सोचते हैं?
जिन लोगों ने अपने निजी स्वार्थों की पूर्ति के लिए सनातन मंदिरों को अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी बना के रखा हुआ है, उनसे उन मंदिरों को मुक्त करवाना चाहिए और आगे से जहाँ पर धार्मिक स्थान का निर्माण हो जाए और उसकी रजिस्ट्रेशन एक मंदिर के तौर पर या एक धर्मशाला के तौर पर हो जाए, उसमें किसी निजी व्यक्ति का पर्सनल इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए।
हिंदू मंदिर एक्ट पारित होना चाहिए, ये जरूरी है, ऐसा आप सोचते हैं, आपकी पार्टी सोचती है?
हिंदू मंदिर एक्ट जरूर पारित होना चाहिए। हमारे बहुत बड़े बड़े टेंपल, वैष्णो देवी माता, नैना देवी माता, चिंतपूर्णी माता, ज्वाला जी, कांगड़ा, बहुत बड़े तिरुपति balaji, जो अपना काशीनाथ, बहुत ऐसे मंदिर हैं पूरे हिंदुस्तान में कि जिनकी बहुत मान्यता है, बहुत चढ़ावा है। अगर हमारे धर्म का पैसा हमारे धर्म पर खर्चा जाए तो उससे हमारे समाज को बहुत बड़े बड़े कॉलेजेस, बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल्स, हमारा समाज इस भारत को दे सकता है।
हिंदू मंदिर एक्ट पारित करवाने के लिए सभी राजनीतिक दल अलग-अलग प्रयास कर रहे हैं, वो सभी एक मंच पे आकर के प्रयास क्यों नहीं कर रहे हैं?
हिंदू मंदिर एक्ट पास करवाने के लिए कोई भी राजनीतिक दल कोई प्रयास नहीं करता। सिर्फ इलेक्शनों के टाइम पे आकर वो लोग बोलते हैं। आज तक मैंने किसी राजनीतिक संगठन को मंदिर एक्ट के लिए कभी कोई धरना लगाते, कभी कोई प्रोटेस्ट करते मैंने नहीं देखा।
राजनीतिक पार्टी है, जैसे आपकी पार्टी है, इसके लिए क्या प्रयास कर रही है?
हम हिंदू मंदिर एक्ट बनाने के लिए डिमांड करते हैं, लेकिन मैंने आपको पहले बोला है कि जब तक हमारे चारों शंकराचार्य इकट्ठे होकर प्रयास नहीं करते तब तक कोई भी सरकार हिंदू मंदिर एक्ट नहीं बना पाएगी।
क्या शंकराचार्य जी के साथ-साथ हिंदुओं का भी संगठित होकर के ये मांग करना जरूरी है?
उसके लिए ये है कि जो मैंने आपको बोला, सनातन धर्म सभा, आर्य समाज, हमारे शंकराचार्य, हमारे तेरह अखाड़े संतों के, इनके पास खरबों की प्रॉपर्टी है ऑलरेडी पहले से ही, समझे। जब तक ये लोग संगठित नहीं होंगे, सबसे पहले तेरह अखाड़े, चारों शंकराचार्य, सनातन धर्म सभा, आर्य समाज, ये संगठित हो जाएंगे। कोई ना कोई जो हिंदू है वो किसी ना किसी रूप में इन लोगों के साथ जुड़ा हुआ है, वो तो अपने आप संगठित हो जाएगा। अगर ये लोग इकट्ठे होके कोई प्रयास करेंगे तो हिंदू मंदिर एक्ट तो एक हफ्ते में बन जाएगा।
जो धार्मिक संगठन है वो असंगठित हैं, तो इसमें राजनीतिक दलों का कितना हाथ है?
धार्मिक संगठन असंगठित नहीं है, संगठित है, लेकिन अपने अपने तरीके से संगठित हैं, अपने अपने स्वार्थों के लिए अपने अपने तरीके से।
जी नहीं, ये सभी एक प्लेटफॉर्म पे क्यों नहीं आ रहे हैं? सब अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे क्यों काम कर रहे हैं?
नहीं नहीं, अभी आप देख रहे हैं ram mandir मुद्दे पर सभी एक मंच पे आ जाते हैं कि ram mandir बनना चाहिए। अगर कोई नेशनल मांग होगी, राष्ट्रीय मांग होगी, तभी इकट्ठे होंगे ना। अगर मोहल्ले के मंदिर का मंदिर की समस्या है तो वो तो मोहल्ले में ही सॉल्व हो जाएगी, उसके लिए सभी को संगठित होने की क्या ज़रूरत है,
ram mandir अब तक नहीं बना है,
बन जाएगा। अब shivsena ने हिंदू तत्व का झंडा उठा लिया है, अब ram mandir बन के ही रहेगा।
ये तो ये कितने सालों से सुना जा रहा है कि ram mandir बनने वाला है, अब बनेगा तब बनेगा।
देखो, पहले हमने भाजपा को देश में बड़े भाई के रूप में हिंदू तत्व का झंडा उनके दिया हुआ था। जब पूर्ण बहुमत होने के बाद साढ़े चार साल में भाजपा ने हिंदू तत्व का एजेंडा पूरा नहीं किया, ram mandir नहीं बनाया, तीन सौ सत्तर नहीं हटाई, गंगा साफ नहीं हुई, जम्मू कश्मीर से उजड़े हुए कश्मीरी पंडितों को वापस नहीं बसाया, उल्टा पीडीपी के साथ समझौता करके आतंकवाद फैलाया, हमारे सैनिकों को मरवाया।
क्या ये मन, ये जो आपने इतने सारे मुद्दे बताए हैं, ये मुद्दे भी इस एक्ट में शामिल करेंगे आप?
नहीं नहीं, पहले मेरी बात का जवाब ले लीजिए। जो मैं बोल रहा हूँ ram_mandir की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना।
जी।
तो अब साढ़े चार साल बीत जाने के बाद जब shivsena कार्य पक्ष प्रमुख उद्धव ठाकरे जी ने देखा कि अब छः महीने में ये लोग कुछ नहीं कर सकते, तो उन्होंने हिंदू तत्व का झंडा खुद उठाया, खुद अयोध्या पहुंचे, सरयू नदी पर आरती की, अयोध्या में चांदी की ईंट रखी। अब सरकार किसी की भी आए, आपके मंच से, आपके D5 channel से मैं ये कह रहा हूँ कि 2019 में ram_mandir निर्माण का काम अवश्य shivsena ही शुरू कराएगी।
क्या हिंदू मंदिर एक्ट इससे पहले पास होगा या इसके बाद पास होगा?
बात बात
बाद में, बाद में।
पह-, पहले तो अभी मांग ही नहीं है, अभी किसी ने मांग ही नहीं रखी तो हिंदू मंदिर एक्ट कहाँ से आ गया?
हिंदू मंदिर एक्ट का आंदोलन जो है बहुत जोर शोरों से चल रहा है। जो भी राजनीतिक दल यहाँ पे आता है, उनके प्रतिनिधि जो यहाँ पर आते हैं वो बोलते हैं कि ये कैंपेनिंग हमने शुरू करी। ये नहीं पता है कि ये कैंपेनिंग किसने शुरू करी, ना ही इससे कोई मतलब है कि किसने ये कैंपेनिंग शुरू करी, मगर इस कैंपेनिंग को आगे तक कौन ले जाता है और इस कैंपेनिंग के जरिए आप लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखो, हिंदू मंदिर एक्ट का मैंने तो कोई आंदोलन अभी तक देखा नहीं, ना हमने किया। एक मांग करते हैं, मांग जो लॉजिक होनी चाहिए। जब मैं हिंदुस्तान के मंदिर का मंदिर एक्ट नहीं बनवा सकता, मैंने आपको बोला कि उसके लिए चारों शंकराचार्य जिस दिन ये मांग करेंगे, जिस दिन वो लोग आंदोलन करेंगे, एक हफ्ते में मंदिर एक्ट बन जाएगा।
आपके कहने का मतलब ये है कि ये सारा कुछ शंकराचार्य जी पे डिपेंड करता है।
हिंदुइज्म, हिंदू धर्म, सनातन धर्म, ये सब कुछ हमारा चार पीठ पर ही खड़ा है, चारों शंकराचार्य पर ही खड़ा है।
शंकराचार्य जी चाहें तो हिंदू मंदिर एक्ट जल्दी बन सकता है, वरना इसको बनने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। एक आम हिंदू को क्या फ़ायदा होगा, या मंदिरों की जो अवस्था है, जो जीर्ण शीर्ण अवस्था में जो मंदिर हैं, उनको क्या फ़ायदा होगा?
मंदिरों का पैसा मंदिर पर खर्च होने लगेगा। आप जैसे मेरे पटियाला में Shri काली माता मंदिर है, इसका करोड़ों रुपया बैंकों में एफडी करा के रख रखा है।
जी। जी।
हम कई बार बोलते हैं कि इस पैसे से आप कोई डेंटल कॉलेज खोल दो, कोई मेडिकल कॉलेज खोल दो, कोई यूनिवर्सिटी खोल दो।
माता के नाम से, लेकिन ध्यान नहीं देता।
जी। मतलब आपके कहने का ये है कि हिंदू मंदिर एक्ट पारित हो जाता है तो उस पैसे का सदुपयोग आसानी से किया जा सकेगा। Shri harish singla जी ने हमें बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी। हरीश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।